Welcome to our YouTube channel Nisha Education. आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का चैप्टर टेन, जिसका नाम है वृत्त, ठीक है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं सर्किल, स्टार्ट कर रहे हैं। और हम क्या काम करेंगे, सबसे पहले इस चैप्टर के basic कॉन्सेप्ट्स को समझेंगे, ठीक है, या मैं कह दूं चैप्टर का नाम क्या है, वृत्त, ठीक है। तो वृत्त के अंतर्गत आने वाले जितने भी पद हैं या जितनी भी टर्म्स हैं, इन्हें हम बहुत अच्छे से समझेंगे ताकि हम पूरे चैप्टर को बहुत अच्छे से कर पाएँ, ठीक है। तो ये basic कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप इन एक एक बिंदुओं को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो जैसा कि इस चैप्टर का नाम है वृत्त, ठीक है, तो सबसे पहले हम वृत्त से ही स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। तो देखिए, आप लोगों ने आपके डेली लाइफ में बहुत सारे वृत्त के आकार की चीज़ें या वस्तुएं देखे होंगे, ठीक है। जैसे मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों ने चूड़ी देखी होगी, ठीक है, गाड़ी का पहिया देखा होगा, ठीक है, घड़ी का डायल देखा होगा, या बहुत सारे सिक्के हैं, एक का सिक्का, दो का, पाँच का, ठीक है। तो इन सारी वस्तुओं को आपने देखा होगा जो कि किसके आकार की होती हैं, वृत्त के आकार की होती है, ठीक है। और वृत्त एक टू डी आकृति है, ठीक है, जिसे समतल पर या किसी कागज पर बनाया जा सकता है, ठीक है। अब यदि हम बात करें वृत्त को बनाने की, कि यदि आपसे कोई बोले कि आप वृत्त बनाइए तो आप कैसे बनाएंगे, ठीक है। आप क्या काम करेंगे, एक पेंसिल और एक परकार उठाएंगे, ठीक है, और परकार की नोक को आप स्थिर बिंदु पर रखकर एक निश्चित दूरी तक परकार को फैलाएंगे, ठीक है, और उस स्थिर बिंदु पर परकार की नोक को रखकर पेंसिल को घुमाएंगे, ठीक है, निश्चित दूरी पर, जिससे हमें क्या प्राप्त होगा, एक वृत्त प्राप्त होगा, ठीक है। ये तो बात हुई वृत्त को बनाने की। अब यदि हम बात करें वृत्त की परिभाषा की, क्योंकि हम लोगों को वृत्त की परिभाषा भी तो मालूम होनी चाहिए ना। और देखिए चैप्टर का नाम ही है वृत्त, ठीक है, तो आपको वृत्त की परिभाषा तो आनी ही चाहिए, ठीक है। तो वृत्त की परिभाषा बहुत ही ज़्यादा आसान है, ध्यान से देखिएगा, एक ही बार में समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए, जो वृत्त होता है वो बिंदुओं का समूह होता है, ठीक है, जो कि किसी तल पर स्थित बिंदु से निश्चित दूरी पर होते हैं, ठीक है। फिर से सुनिएगा, वृत्त बिंदुओं का समूह होता है जो किसी तल पर स्थिर बिंदु से निश्चित दूरी पर स्थित होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए स्थिर बिंदु क्या है, ये है, ठीक है, जो कि मैंने यहाँ पर बनाया हुआ ये बीचों बीच में, ठीक है, ये स्थिर बिंदु है। तो इससे निश्चित दूरी पर, एक फिक्स दूरी पर ये बिंदुओं का समूह है, ठीक है। क्योंकि यदि हम वृत्त में ऐसे पास पास, जैसे मैं बात करूं यहाँ पर बताते हैं, ठीक है, मान के चलो एक स्थिर बिंदु है, ठीक है, इससे हम निश्चित दूरी पर ऐसे ढेर सारे क्या बना दें, बिंदु बना दें बहुत करीब करीब, और इन बिंदुओं को हम आपस में क्या करें, मिला दें, तो ये क्या बन जाएगा, एक वृत्त बन जाएगा। ठीक है, तो फिर से सुनिएगा वृत्त की परिभाषा कि वृत्त बिंदुओं का समूह होता है जो किसी तल पर स्थिर बिंदु से निश्चित दूरी पर स्थित होते हैं। ठीक है, तो देखिए यदि मैं बात करूं इसकी, तो यहाँ पर वृत्त क्या है, ठीक है, ये जो मैंने गोल सर्कल बनाया हुआ है, ठीक है, ये लाइन दिख रही होगी आपको इस तल पर ब्लैक वाली, ठीक है, तो ये ब्लैक वाली लाइन जो कि गोल है, यही क्या कहलाती है, वृत्त। ठीक है, और ये अंदर वाला तो वृत्त का अंदर का भाग है, मैं आगे बताऊंगी इसे क्या कहा जाता है। ठीक है, लेकिन यदि मैं बात करूं, आपसे कोई पूछे कि वृत्त कौन सा है, ठीक है, तो आप किस पर उंगली रखेंगे, इस पर कि ये क्या है, वृत्त, जो कि ये सर्कल आपको दिख रहा है। ठीक है, तो चलिए जो परिभाषा मैंने आप लोगों को बताई है, सबसे पहले हम उसको यहाँ पर लिख देते हैं। ठीक है ना, तो देखिए मैंने यहाँ पर वृत्त की परिभाषा लिख दी है, ठीक है, कि एक तल पर उन सभी बिंदुओं का समूह जो तल के एक स्थिर बिंदु से एक निश्चित दूरी पर स्थित हो, एक वृत्त कहलाता है। ठीक है, तो जो चीज़ मैंने आपको बताई है वही चीज़ मैंने यहाँ पर लिखी है। ठीक है, यदि हम बात करें वृत्त के केंद्र की, ठीक है, कि वृत्त का केंद्र क्या होता है, ठीक है, तो देखिए परिभाषा में एक शब्द आया है स्थिर बिंदु, ठीक है, जो कि वृत्त के बीचों बीच में होता है, ये क्या कहलाता है, वृत्त का केंद्र। ठीक है, स्थिर बिंदु जो कि वृत्त के बीचों बीच में होता है या सेंटर में होता है, वो क्या कहलाता है, वृत्त का केंद्र कहलाता है। ठीक है, अब देखिए अगला पद क्या है यहाँ पर, वृत्त की त्रिज्या। ठीक है, तो आइए हम वृत्त की त्रिज्या को भी समझ लेते हैं। तो देखिए वृत्त के केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, वृत्त की त्रिज्या कहलाती है। ठीक है, यदि हम यहाँ पर वृत्त के केंद्र से वृत्त के इस बिंदु को मिलाएं, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, वृत्त की त्रिज्या। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर वृत्त के केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, वृत्त की त्रिज्या कहलाता है। ठीक है, अब जरूरी नहीं कि हम वृत्त के केंद्र से इसी बिंदु को मिलाएं, हम इस पूरे वृत्त में कहीं भी मिला सकते हैं। जैसे इस केंद्र को हमने यहाँ से मिला दिया, यहाँ से मिला दिया, यहाँ से मिला दिया, हमारी मर्जी, हम कहीं से भी मिलाएं वृत्त के केंद्र से, ठीक है, वृत्त के किसी बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, वृत्त की त्रिज्या कहलाता है। ठीक है, तो I hope वृत्त, वृत्त का केंद्र और वृत्त की त्रिज्या क्या होती है आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब देखिए अगला पद क्या है, वृत्त का तल।
अब चलिए हम इस टर्म को मतलब वृत्त के तल को भी समझ लेते हैं, ठीक है ना। तो देखिए मैंने यहाँ पर बनाया हुआ है, ठीक है, तो ध्यान से सुनिएगा, ठीक है, कि वृत्त जिस तल पर स्थित होता है उस तल को वो तीन भागों में बांटता है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले तो हम उन तीनों भागों के नाम लिख लेते हैं, ठीक है। पहला होता है अभ्यंतर, ठीक है, दूसरा होता है वृत्त और तीसरा भाग होता है बहिर्भाग। तो मैं आप लोगों को फिर से बता दूं कि वृत्त जिस तल पर स्थित होता है उस तल को तीन भागों में वो बांटता है, ठीक है, अभ्यंतर, वृत्त और बहिर्भाग, ठीक है। तो जैसा कि मैंने यहाँ पर एक तल बनाया हुआ है, ठीक है, ये चौकोन आप लोगों को दिख रहा है, ये क्या है, एक तल, ठीक है, इसमें एक वृत्त बनाया हुआ है। तो ये वृत्त इस तल को तीन भागों में बांटेगा, ठीक है। पहला भाग है अभ्यंतर, जो कि इस वृत्त मतलब ये जो गोल वाला सर्कल दिख रहा है ना, इसके अंदर का भाग होता है, ठीक है, ये अंदर का पूरा भाग क्या कहलाता है, अभ्यंतर, ठीक है। दूसरा भाग क्या है, वृत्त। तो वृत्त तो आपको पता ही है, मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। ये क्या होता है, वृत्त, ठीक है, ये जो गोल वाला सर्कल है ना, ये क्या है, वृत्त। और तीसरा भाग होता है बहिर्भाग, जो कि वृत्त के बाहर का होता है, मतलब ये वाला। तो ये जो मैंने इसे बनाया हुआ है डैश डैश करके, ये क्या कहलाता है, बहिर्भाग, ठीक है। I hope ये चीज़ भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी कि वृत्त जिस तल पर स्थित होता है उस तल को वो तीन भागों में बांटता है, ठीक है। पहला होता है अभ्यंतर, जो कि वृत्त के अंदर का भाग होता है। दूसरा होता है वृत्त, जो कि ये गोल सर्किल होता है, और ये मैंने इसे लाइनिंग लाइनिंग बनाई हुई है, ये क्या है, वृत्त का बहिर्भाग है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि वृत्त का केंद्र वृत्त के किस भाग पर स्थित होता है, तो ये होता है अभ्यंतर में स्थित होता है, ठीक है। अब देखिए ये जो अभ्यंतर है और ये वृत्त, मतलब ये वृत्त का अंदर वाला भाग और ये वृत्त मिलकर क्या बनाते हैं, ठीक है, अभ्यंतर प्लस वृत्त दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, वृत्तीय क्षेत्र, ठीक है। तो फिर से देखिएगा कि ये अभ्यंतर और ये जो गोल वाला सर्किल है, ये दोनों मिलकर क्या बनाते हैं, वृत्तीय क्षेत्र। आप इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो ये अभी अभी हमने क्या समझा, वृत्तीय क्षेत्र भी समझा, ठीक है ना। अगली जो टर्म है वो है वृत्त की जीवा, तो हम इसे भी समझ लेते हैं। देखिए वृत्त की जीवा क्या होती है, ठीक है। तो वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, वृत्त की जीवा कहलाता है, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर बनाया क्या, वृत्त के दो बिंदु को मिलाया, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये एक बिंदु है और ये एक बिंदु है, हम इसका नाम भी दे सकते हैं, ठीक है, लेकिन नहीं देंगे। बस आप इतना याद रखिए कि वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है? वृत्त की जीवा कहलाता है, ठीक है। तो I hope ये बात भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी कि वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड क्या कहलाता है, वृत्त की जीवा कहलाता है, ठीक है। तो वृत्त की जीवा हम बहुत सारी खींच सकते हैं, ठीक है। अब देखिए एक जीवा ऐसी भी होगी जो कि वृत्त के केंद्र से होकर जाएगी, ठीक है। तो मैं इसको बना देती हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक जीवा ऐसी भी है जो कि वृत्त के केंद्र से होकर जा रही है, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमने वृत्त के दो बिंदुओं को मिलाया जो कि क्या है, ये एक जीवा, और किससे होकर जा रही है, वृत्त के केंद्र से होकर जा रही है, मतलब ओ से होकर जा रही है। यदि हम वृत्त के केंद्र को ओ नाम दें, ठीक है, तो ऐसी जीवा जो वृत्त के केंद्र से होकर जाती है, वृत्त का क्या कहलाती है, व्यास कहलाती है, ठीक है। वृत्त का क्या कहलाती है, व्यास कहलाती है, ठीक है। और व्यास के बारे में मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि ये वृत्त की सबसे बड़ी जीवा कहलाती है, ठीक है। वृत्त की इससे बड़ी जीवा आप नहीं खींच सकते हैं, ठीक है। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा जो कि वृत्त के केंद्र से होकर जाती है क्या कहलाती है, व्यास कहलाती है, ठीक है। और व्यास के बारे में आप लोगों को एक और फैक्ट बता दूं कि व्यास की लंबाई त्रिज्या की क्या होती है, दुगनी, ठीक है। त्रिज्या क्या होती है, वृत्त के केंद्र से वृत्त के किसी बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड, ठीक है। तो व्यास जो होता है वो त्रिज्या से दुगना होता है, ठीक है। मतलब यदि हम दो त्रिज्याओं को ऐसे जोड़ दें तो क्या बनता है, व्यास बनता है, ठीक है। अब अगली टर्म क्या है, चाप, ठीक है। तो चाप भी बहुत ही ज्यादा इजी है, ध्यान से देखिएगा। तो देखिए चाप को समझाने के लिए मैंने यहाँ पर एक अलग से वृत्त बनाया है, ठीक है। तो वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का भाग, ठीक है, जैसे कि मैंने इस वृत्त पर दो बिंदु, ये पहला बिंदु बना लिया और ये दूसरा बिंदु बना लिया, ठीक है। तो वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का भाग, अब बीच का भाग कौन सा है, ये वाला, यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है। ये भाग क्या कहलाता है, चाप कहलाता है, ठीक है। I hope ये चीज़ आपको दिख रही हो, ठीक है। अब देखिए चाप भी दो प्रकार की होती है, ठीक है, एक दीर्घ चाप और एक लघु चाप, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये छोटा भाग है, ठीक है, तो ये क्या कहलाएगा, लघु चाप, ठीक है। और यहाँ से लेकर ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये क्या कहलाएगा, दीर्घ चाप, ठीक है, तो आई होप ये चाप भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा कि यदि हम वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य या बीच की बात करें, ठीक है, वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच की भाग या मध्य के भाग को क्या कहा जाता है? चाप। ठीक है, चाप दो प्रकार के होते हैं, एक लघु चाप जो कि यहाँ से लेके यहाँ तक ये छोटा भाग दिख रहा है, ये लघु चाप होता है, ठीक है, और ये यहाँ से लेकर ये यहाँ तक क्या कहलाएगा? ये दीर्घ चाप कहलाएगा। ठीक है, अब अगला पद है अर्धवृत्त। तो अर्धवृत्त भी बहुत ही आसान है, इसे भी ध्यान से देखिएगा। ठीक है, मैं सबसे पहले बना लेती हूँ। तो देखिए, ठीक है, यदि हम बात करें वृत्त की चाप की, ठीक है, तो वृत्त के चाप के जब दो सिरे, जैसे कि मैंने आप लोगों को चाप बताया था कि वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का भाग क्या कहलाता है? चाप कहलाता है। ठीक है, जिसमें छोटा भाग लघु चाप कहलाता है, बड़ा भाग दीर्घ चाप कहलाता है। अब ऐसी कंडीशन भी तो आ सकती है ना जब ये बीचों बीच में हो, या मैं कह दूं जो चाप के बिंदु हैं वो यदि क्या हो, व्यास के सिरे हो, ठीक है, ये व्यास है जो कि केंद्र से होकर जा रही है जीवा, ये क्या कहलाती है? व्यास। ठीक है, यदि चाप के दो बिंदु क्या हो, व्यास के सिरे हो, तो ऐसी कंडीशन में वृत्त दो बराबर भागों में बढ़ जाता है। ठीक है, और ये चाप भी आपस में क्या हो जाती है? बराबर। अब देखिए यहाँ पर आप ये तो नहीं कह सकते ना कि ये वाली लघु चाप है और ये वाली दीर्घ चाप है, ठीक है, क्योंकि दोनों चाप तो बराबर हो गई। ठीक है, तो इस सिचुएशन में जब दोनों चाप क्या हो जाए बराबर, तो इन दोनों चाप जो कि बराबर हैं इन्हें कहा जाता है अर्धवृत्त। ठीक है, क्या कहा जाता है? अर्धवृत्त। देखने से भी समझ में आ रहा है, ठीक है, ये वृत्त का आधा भाग है तो क्या होगा? अर्धवृत्त होगा। ठीक है, या लेकिन यहाँ पर कंडीशन क्या होनी चाहिए कि ये जो चाप के बिंदु है, ठीक है, चाप के दो बिंदु हैं वो व्यास के क्या होने चाहिए? सिरे होने चाहिए। ठीक है, और ये इतना भाग भी क्या होगा? अर्धवृत्त, और इन अर्धवृत्तों को मिलाने पर क्या बन जाएगा? पूरा वृत्त। ठीक है, तो देखिए अर्धवृत्त भी बहुत ही ज़्यादा आसान था। ठीक है, अब परिधि की बात कर लेते हैं। तो परिधि क्या होती है? ठीक है, जो वृत्त की संपूर्ण लंबाई होती है, ठीक है, मतलब यदि हम यहाँ से स्टार्ट करें और ये पूरा यहाँ से ये जो वृत्त है, यदि हम इसकी लंबाई को मापें, या मैं कह दूँ इसकी यदि हम पूरी लंबाई की बात करें तो ये क्या कहलाती है? परिधि। ठीक है, क्या कहलाती है? परिधि। मैं आप लोगों को फिर से बता देती हूँ कि वृत्त की संपूर्ण या पूरी लंबाई, ये गोल वाली, ये क्या कहलाती है? परिधि कहलाती है। ठीक है, ये क्या होती है? वृत्त की लंबाई, वृत्त की संपूर्ण लंबाई।
ठीक है, तो वृत्त की परिधि भी बहुत ही ज़्यादा आसान थी। अब हम समझ लेते हैं वृत्तखंड या वृत्तीय क्षेत्र। तो देखिए वृत्तखंड या वृत्तीय क्षेत्र क्या होता है, ठीक है। मैंने अभी अभी आप लोगों को चाप बताया था कि वृत्त के किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य या बीच के भाग को क्या कहा जाता है, चाप, ठीक है। यदि हम इन दोनों बिंदुओं को, यदि चाप के दोनों बिंदुओं को क्या करें, मिला दें, ठीक है, तो यहाँ पर क्या बन गई है, जीवा, ठीक है। तो इस जीवा और इस चाप, ठीक है, ये वाली लघु चाप और जो लघु चाप लिखी ना ये, ठीक है, ये लघु चाप और इस जीवा के बीच या मध्य का जो भाग है ये वाला, ये क्या कहलाता है, वृत्तखंड कहलाता है, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं, ये क्या कहलाता है, वृत्तखंड, ठीक है। और वृत्तखंड भी अब दो हो जाएंगे, ठीक है, एक लघु वृत्तखंड और दूसरा दीर्घ वृत्तखंड। और इस वृत्तखंड को वृत्तीय क्षेत्र भी कहा जाता है, ठीक है। यदि हम वृत्तखंड कहें तो भी बात एक ही है और वृत्तीय क्षेत्र भी कहें तो भी बात एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये वाला जो भाग है जो कि चाप और जीवा के बीच में स्थित है, ठीक है, तो इससे क्या बनता है, एक वृत्तखंड। और ये अब छोटा भाग हो गया तो ये क्या कहलाएगा, लघु वृत्तखंड, ठीक है। तो दीर्घ वृत्तखंड कौन सा होगा, ठीक है। तो देखिए ये चाप थी, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया था ये दो बिंदु वृत्त के, ठीक है, इनके बीच की भाग क्या है, चाप, तो ये लघु चाप थी, ठीक है। वैसे ही इस तरफ क्या है, एक दीर्घ चाप है, ठीक है, जो इस बिंदु से पूरा ऐसे घूमने पर हमें यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। और ये क्या हो गई, जीवा, ठीक है। तो इसके ऊपर का जितना भी भाग है, मैं थोड़ा उल्टी डायरेक्शन में बना देती हूँ इसको, ठीक है। तो ये इतना जो भाग है, है ना, इस चाप के ये, या मैं कह दूं कि दीर्घ चाप और इस जीवा के बीच का जो भाग है ये क्या कहलाता है, दीर्घ वृत्त खंड। क्या कहलाता है, दीर्घ वृत्त खंड, ठीक है। बड़े भाग को कुल मिला के यहाँ पर दीर्घ वृत्तखंड बोला जाएगा और छोटे भाग को क्या बोला जाएगा, लघु वृत्तखंड। अब हम लास्ट टर्म जो कि है त्रिज्य खंड, इसे समझ लेते हैं, ठीक है। तो इसे समझने के लिए हमें इसे क्लीन करना होगा, ठीक है। या मैं चलिए यहाँ पर वृत्त बना देती हूँ तो ये चीज़ हम बहुत अच्छे से यहाँ समझ पाएंगे, ठीक है। अब देखिए त्रिज्य खंड को हम समझ लेते हैं, ठीक है। चाप के बीच के भाग को, चाप क्या हो गई, इस बिंदु से इस बिंदु के बीच का भाग ये चाप हो गया, ठीक है। और ये दो त्रिज्याओं के बीच का भाग क्या कहलाता है, त्रिज्या खंड कहलाता है, मतलब त्रिज्या का एक खंड कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पर भी दो त्रिज्या खंड बन रहे हैं, एक तो ये छोटा वाला, ठीक है, और यहाँ पर देखिए इन दोनों त्रिज्याओं और आपके बीच में यहाँ पर भी ये इतना भाग है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये छोटा वाला भाग कहलाता है लघु त्रिज्य खंड, लघु त्रिज्या खंड, और ये बड़ा वाला भाग क्या कहलाता है, दीर्घ त्रिज्य खंड, ठीक है। तो I hope त्रिज्य खंड भी आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। क्या बताया मैंने कि चाप, ठीक है, चाप और दो त्रिज्याओं के बीच का भाग क्या कहलाता है, त्रिज्यखंड, ठीक है। अब ये छोटा भाग है तो लघु त्रिज्यखंड कहलाएगा और ये ऊपर वाला दीर्घ त्रिज्यखंड कहलाएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पर एक कंडीशन ऐसी हो सकती है, ठीक है, कि यहाँ पर यदि हम क्या खींच दें, व्यास, ठीक है, एक व्यास खींच दे और यहाँ से यहाँ तक एक त्रिज्या हो गई और यहाँ से लेकर यहाँ तक भी क्या हो गई, दूसरी त्रिज्या हो गई, ठीक है। तो दो त्रिज्याओं और ये चाप के बीच या मध्य का भाग भी तो क्या कहलाएगा, त्रिज्यखंड कहलाएगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो त्रिज्यखंड है, और मैंने आप लोगों को वृत्तखंड बताया था, ठीक है, त्रिज्यखंड और यहाँ पर वृत्तखंड, इस कंडीशन में क्या हो जाएंगे, दोनों बराबर हो जाएंगे, ठीक है। और इस कंडीशन को और क्या कहा जाता है, अर्धवृत्त कहा जाता है, ठीक है। किस कंडीशन में मैं फिर से बता दूं कि यहाँ पर जब त्रिज्या क्या हो, वृत्त का व्यास हो, ठीक है, दो त्रिज्याओं से मिलकर ही तो व्यास बनता है ना, जो कि केंद्र से होकर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इस सिचुएशन में भी इतना भाग क्या कहलाएगा, त्रिज्यखंड, ठीक है, कहलाएगा ना। ये दो त्रिज्याएं हो गई और ये चाप हो गई, ठीक है। तो त्रिज्याओं, दो त्रिज्याओं और चाप के मध्य का भाग क्या कहलाता है, त्रिज्यखंड, ठीक है। और यहाँ पर देखिए चाप और जीवा के मध्य का भाग क्या कहलाता है, वृत्तखंड। तो यहाँ पर यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जीवा भी है, ठीक है। तो इस कंडीशन में जो त्रिज्यखंड है और वृत्तखंड क्या हो जाते हैं, आपस में बराबर हो जाते हैं, और इस कंडीशन को हम क्या कहते हैं, अर्धवृत्त भी कहते हैं, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर जितनी भी सारी चीज़ें बताई हैं, I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी, ठीक है। आप इस वीडियो को एक बार देखेंगे, ठीक है, फिर से एक बार देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। और मैं आप लोगों को बता दूं कि आप क्या करेंगे कि बुक में है ना, ये जो भूमिका दे रखी है आप इसको पढ़ लेंगे और यहाँ से लेके वृत्त और इससे संबंधित पद, एक पुनरावलोकन, ठीक है, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक, और आप इतने भाग को पढ़ लेंगे ना तो ये जितनी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट बताए हैं, आपको और अच्छे से समझ में आ जाएंगे, ठीक है। आपको क्या करना है, ये एक पेज, दो पेज और तीन पेज को बहुत अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। आप खुद से पढ़ेंगे तो आप एक्सरसाइज 10.1 को बहुत अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। और मैंने ये सारी चीज़ें आप लोगों को तो एक बार बता ही दिया है, ठीक है। आप भी अपनी तरफ से क्या करेंगे, बुक से पढ़ लेंगे, ठीक है ना। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आई है तो इसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें, और यदि मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.